नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा और आज इंडिया की बात में होंगे तीन मुद्दे। राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra दिल्ली में प्रवेश कर रही है, मगर उससे पहले कोरोना के बहाने उनकी यात्रा को रोकने की साजिश, और उसी में हम चर्चा करेंगे किस तरह से राहुल गांधी के एक शब्द पिटाई के इस्तेमाल को लेकर उन पर हमला किया जा रहा है, उन्हें देशद्रोही तक बताया जा रहा है। मुद्दा नंबर दो, संसद में विपक्ष लगातार चीन पर नियम दो सौ सड़सठ के अंतर्गत चर्चा चाहता था, सरकार ने मना कर दिया। क्या मुद्दों से भाग रही है मोदी सरकार? और मुद्दा नंबर तीन होगा शाहरुख खान का Pathan का गाना बेशर्म रंग और उसको लेकर विवाद। आप जानते हैं कि किस तरह से निशाना साधा जा रहा है, मगर दूसरी तरफ शाहरुख खान है। एम्पायर मैगजीन ने उन्हें दुनिया के टॉप 50 एक्टर्स में शामिल किया है। इधर कुछ लोग उन्हें जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। शुरुआत हम करना चाहेंगे राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा जो अब दिल्ली प्रवेश कर रही है। कितनी अजीबोगरीब बात है ना कि भाजपा के एक सांसद की शिकायत पर स्वास्थ्य मंत्री राहुल गांधी को खत लिखते हैं कि कोरोना का खतरा चीन से आ रहा है, इसलिए आप अपनी उस यात्रा पर रोक लगा दीजिए, कोरोना को लेकर सख्ती अपनाइए। अब ये दोहरे मापदंड साफ तौर पर BJP के होते हैं। आप जानते हैं प्रधानमंत्री की रैलियों को लेकर कितनी सुरक्षा बरती जाती थी, खासकर आपको याद होगा कोरोना की दूसरी लहर को लेकर। और राहुल गांधी पर भी लगातार निशाने जारी हैं। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत हम करना चाहेंगे भाषा से।
अभिसार, मेरा बहुत साफ मानना है कि दरअसल यह कोरोना बहुत खास है, यह पॉलिटिकल कोरोना है जिसे भारत जोड़ो यात्रा को निशाने पर रखने के लिए जारी किया है भाजपा ने। और इसका एहसास मुझे तब और ज्यादा हुआ जब मैं भारत जोड़ो यात्रा कवर करने कल पहुंची थी। वहां हर व्यक्ति तकरीबन यही कहानी कह रहा था कि मोदी सरकार डर गई है और शायद इस वजह से कोरोना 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 अचानक ही जब दिल्ली की सरहद पर पहुंच चुकी है भारत जोड़ो यात्रा, तब इसे प्रचारित और प्रसारित करके लोगों को इससे दूर करने की कोशिश हो रही है। यह पॉलिटिकल कोरोना है।
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि भारतीय जनता पार्टी को उम्मीद थी कि जैसे जैसे वक्त बढ़ेगा मीडिया की मदद से राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा की विश्वसनीयता को खत्म किया जा सकता है, मगर ऐसा हुआ नहीं। मीडिया के प्रचार के बावजूद यह यात्रा बढ़ती रही और यह BJP के लिए चिंता का सबब बन रही है। इसलिए तमाम जरियों से हमला किया जा रहा है। उनके एक शब्द पिटाई को लेकर भी उन्हें देशद्रोही तक बताया जा रहा है। यह कहीं ना कहीं BJP की बौखलाहट बताती है। उर्मिलेश जी, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए अभिसार, मैं समझता हूँ कि कोरोना एक गंभीर चुनौती है क्योंकि महामारी का मसला है। वो भारत में अभी कोई स्थिति ऐसी नहीं है जो आंकड़े बताते हैं 119 या 120 मंगलवार तक थे और 3000 कुछ केसेज जो हैं टोटल मिलाकर थी। तो ऐसे में मेरा ये मानना है कि अगर कोई प्रोटोकॉल आपको निर्धारित करना है तो एक पार्टी एक नेता के लिए नहीं होना चाहिए, वो पूरे देश के सभी राजनीतिक दलों के लिए, सामाजिक संगठनों के लिए और आम समाज के लिए होनी चाहिए। तो एक लेटर सिर्फ एक नेता को भेजा जाना, ये मुझे लगता है इसका कोई तर्क नहीं है, क्योंकि उसी दरमियान राजस्थान में जनाक्रोश रैली भाजपा की चल रही थी, उसके लिए कुछ भी नहीं गया।
इत्तेफाक यहाँ पर यह है भाषा कि जन आक्रोश रैली को लेकर भारतीय जनता पार्टी एक बहुत मॉरल हाई ग्राउंड अपनाती है, कहती है कि साहब हम रैली को रद्द कर रहे हैं, मगर फिर सतीश पुनिया साहब कहते हैं नहीं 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 साहब, गलती हो गई, गलत समझा गया, अब उस यात्रा को फिर से बहाल किया गया है।
जी।
और दिलचस्प बात यहाँ पर यह है कि हेल्थ मिनिस्टर ने जो राहुल गांधी को खत लिखा, वो शिकायत एक भाजपा सांसद ने की थी, कोरोना को लेकर नहीं है। तो ये कोरोना को लेकर जो आँसू बहा रही बता रही है वो सरासर वाहियात है।
और कोई वैज्ञानिक नहीं नहीं और कोई आ, कोई आपका नहीं मेरा तो दूसरा सवाल है कि आप देखिए कि जैसे ही हंगामा शुरू होता है कोरोना का अभिसार हमें दिखाई देता है कि अगले दिन संसद में सारे लोग मास्क पहन कर आए हैं प्रधानमंत्री सहित सारे लोग। उसी दिन शाम को प्रधानमंत्री Narendra Modi और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एक शादी में जाते हैं मास्क नदारत। तो क्या संसद में फोटोशॉप के लिए मास्क है और बाकी कहीं नहीं?
हम्म।
और कोई प्रोटोकॉल नहीं। जब आपकी मैं कह रही हूँ सरकार है ना कोई राजा का शासन थोड़ा कि आपने कहा कि अभिसार आप मास्क लगाएँगे भाषा मास्क नहीं लगाएँगे आप।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो एक राजशाही चल रही है कि सिर्फ़ Bharat Jodo Yatra के लिए है बाकी कहीं और एक प्रोटोकॉल नहीं हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ़ से एक गाइडलाइन नहीं
और नहीं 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 भाषा यही नहीं, ये कोरोना जो है ना वो बहुत ही अंडरस्टैंडिंग, समझदार कोरोना है। वो देखेगा कि भाई आपको संसद के अंदर तो मास्क लगाना है मीडिया के लिए, अपने प्रचार के लिए, मगर फिर वो कोरोना समझ जाता है कि जब आप उत्तर प्रदेश जाएँगे, शादी में जाएँगे, तब मैं वहाँ नहीं आने वाला हूँ।
कि शादी में आप जाएँगे। हाँ और कहीं और बाहर नहीं लगाएँगे। मतलब कोई और देश की जनता को कहीं आपने नहीं कहा, ना ट्रेनें रद्द की, ना फ्लाइटें रद्द की, ना मैं कह रही हूँ वो रद्द करना छोड़िए।
हम्म।
आप एक इशू तो करेंगे कि कोरोना की स्थिति क्या है और कितने लोग प्रभावित हैं, उसे कैसे रोका जा सकता है, कुछ नहीं। हेल्थ मिनिस्टर ऐसे काम कर रहे हैं जैसे मान लीजिए आपके पास कोई शिकायत आई है स्कूल के प्रिंसिपल के पास और वो बच्चे के माता पिता को लेटर लिख रहे हैं, उस तरह से उन्होंने राहुल गांधी को लेटर लिखा है।
हम्म। ठीक है, ठीक है। उर्मिलेश जी, हमने इस यात्रा का एक और पहलू देखा है कि न सिर्फ कोरोना के जरिए एक तरह से यात्रा पर बाधा और एक प्रचार पैदा किया जा रहा है, एक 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 सोच पैदा की जा रही है। हमने देखा एक छोटी सी बात, भंवर जितेंद्र सिंह जो पूर्व मंत्री हैं वो राहुल गांधी के सामने आते हैं, राहुल गांधी उन्हें बताते हैं कि आपका शूलेस खुला हुआ है और भंवर जितेंद्र सिंह अपना शूलेस बांध रहे होते हैं, मगर भाजपा के जो आईटी सेल जो है, Amit Malviya जो हैं, वो एक झूठ चलाते हैं कि देखो राहुल गांधी के शू लेसेस बांध रहे हैं। Twitter उससे बताती है भ्रामक ट्वीट है, खुलेआम इस तरह का झूठ बोलना।
देखिए, बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन मैं फिर कोरोना पर आऊँगा कि देखिए कोरोना को लेकर अभी आ, मैं दो दिन पहले आ, बाहर से आया, बाहर मतलब मैंने घर, मैंने आई मीन देश के अंदर ही और फ्लाइट से आया और फ्लाइट में कोई प्रोटोकॉल नहीं, मैंने वहाँ मास्क लगाए हुए लोगों की संख्या बामुश्किल दस या पंद्रह थी, जिनमें एक मैं भी था, लेकिन अदरवाइज कोई मास्क नहीं लगाया था, कोई अनाउंसमेंट नहीं हो रहा था एयरलाइंस में कि हवाई जहाज़ में कि भाई मास्क आपको लगाना ज़रूरी है।
हम्म
एयरपोर्ट पर मैंने कहीं जांच पड़ताल नहीं देखी, किसी को कोई आदेश नहीं देखा।
हम्म
तो इतनी फ्रीडम अगर हर जगह कर दी गई है तो सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल एक लीडर या एक पॉलिटिकल रैली के लिए ये क्या औचित्य है?
हम्म हम्म
और मैं कहता हूं कि अगर लेटर लिखना था तो उसके पहले मिनिस्ट्री में एक हाई लेवल मीटिंग होनी चाहिए थी कि कि देश के नहीं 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 जो मेरी जानकारी है कि सांसद, जिनका जिक्र आपने भी किया अपने सवाल में, कि कुछ सांसदों ने, तीन सांसदों ने, दरअसल संजोग ऐसा है देखिए कि वो तीनों एक ही पार्टी के हैं, उन्होंने लेटर लिखा, लेटर जिस दिन लिखा उसी दिन मंत्री महोदय जो स्वास्थ्य मंत्री हैं उन्होंने फिर से लेटर लिख दिया आई मीन राहुल गांधी को।
जो हुई थी, जो हुई थी, हाँ, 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 हम्म हम्म
तो हमारा ये कहना है कि इसके लिए हेल्थ मिनिस्ट्री में बाकायदा एक ऑर्गेनाइज ढंग से प्रोटोकॉल पर मीटिंग होनी चाहिए थी, अध्ययन किया जाना चाहिए था कि चीन से अगर संक्रमण का खतरा है तो एयरपोर्ट पर क्या हम प्रबंध करें, क्या एहतियात बरतें।
हम्म हम्म
अच्छा, केवल ये चीन का मसला नहीं है, क्योंकि चीन के दूसरे देशों से भी रिश्ते हैं आने जाने के,
हम्म हम्म
जी जी।
तो हर देश से आने
ठीक है,
मैं
वाली फ्लाइट को
हाँ हाँ,
मैं
आप एयरपोर्ट पर कैसे उनको छानबीन करें,
ठीक है, हाँ,
नहीं, मैं एक चीज आपसे कहूंगी,
इसका क्या
अच्छा,
देखिए सरकार अपने आंकड़े ही भूल गई।
अधिक मतलब मतलब है।
उन्होंने कहा कि सब लोगों को Bharat Jodo Yatra के लिए कि कोरोना का आपने टीका लगवाया कि नहीं, ये प्रमाण पत्र भी होना चाहिए।
हम्म
मैं यहाँ सरकारी आंकड़ा रख दे रही हूँ ताकि दर्शक भी जाने। भारत सरकार के हिसाब से पचानवे करोड़ ग्यारह लाख भारतीय नागरिकों को लग चुका है ये, यानी 95 परसेंट जो आबादी है, पचानवे फीसदी भारतीय आबादी जो 12 साल से ऊपर की है उसे एक डोज लग चुकी है, और अट्ठासी फीसदी, अठासी फीसदी, यानी वो मान के चल रहे थे कि ये जो बाकी 22 फीसदी बचे हुए हैं और 5 फीसदी बचे हैं, सिर्फ वही Bharat Jodo Yatra में जा रहे थे।
हम्म हम्म
ये जो मजाक बना दिया एक महामारी में, आपदा में अवसर किस तरह से खेलते हैं।
ठीक है, मगर मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि मजाक उससे ज्यादा गंभीर है। याद कीजिए, सुप्रीम कोर्ट के अंदर यह सरकार ऑन रिकॉर्ड क्या कहती है कि अगर कोरोना की वैक्सीन से कोई कॉम्प्लिकेशंस, कोई पेचीदगियां आ जाएं तो उसका जिम्मा मोदी सरकार के कंधों पर नहीं डाला जा सकता, क्योंकि ये कोई तीसरी पार्टी बना रही है। हद हो गई। अब वो कोरोना वैक्सीन जो है वो तो जनता तक पहुंचाई जा रही है सरकारी मशीनरी के जरिए।
आप अपनी ज़िम्मेदारी से बच रहे हैं। मगर अब मैं जरा थोड़ा चर्चा को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। दुष्प्रचार, जो सवाल मैंने आपसे भी पूछा था, आ, किस तरह से भंवर जितेंद्र सिंह अपने शू लेसेस बांधते हैं उस पे तक बवाल। और दिलचस्प बात यह है, मीडिया में इनके जो पालतू दंगाई पत्रकार हैं वो तक उस वीडियो का ज़िक्र कर रहे थे। आप सोचिए किस तरह का ये टूल किट काम करता है यहाँ पर उर्मिलेश जी।
देखिए, ये आ, कोई नई बात नहीं है। हम पिछले सात आठ सालों से लगातार देख रहे हैं कि लोगों को बदनाम करने के लिए, छवि बिगाड़ने के लिए या उनके बारे में झूठी उनकी तस्वीर एक बनाने के लिए इस तरह के कैंपेन लगातार चलाए जा रहे हैं, लगातार बनाए जा रहे हैं।
और Bharat Jodo यात्रा में लगातार हुआ है।
और मैंने देखा कि आप, आप आपको याद है शशि थरूर के बारे में किस तरह की चीज़ें कही गई हैं, उनकी पत्नी के बारे में किस तरह की चीज़ें कही गई, सोनिया गांधी के बारे में किस तरह की चीज़ें कही कही गई।
हम्म हम्म ठीक है।
नहीं,
केरल में आपको मैं बताऊं, वहां के लेफ्ट लीडर्स के बारे में और खासकर पिनरई विजयन के बारे में क्या-क्या झूठ उगला गया।
हम्म
एक केस थी खासकर वहां के एक मामले में, और उस केस को लेकर उनका संबंध जोड़ा जाने लगा तमाम तरह के लोगों के
हम्म ठीक है,
और
चले ठीक,
साथ। तो
देखिए यहाँ पे यहाँ पे
हाँ हाँ
ये तो हैरत
मैं कहूँगी कि
हाँ
अंगेज है।
यहाँ पर सिर्फ इतना ही नहीं है, ये पिटाई वाला मामला आप देखिए कि भाजपा के लिए जो महान कवि हैं और जो तमाम मंचों पे खड़े हैं, वो सीधे सीधे सोनिया गांधी की कोख का अपमान करते हैं, वो सीधे डीएनए का जिक्र करते हैं और कहते हैं विदेशी महिला की कोख से पैदा हुआ कभी देशभक्त नहीं हो सकता।
हम्म हम्म डीएनए का ज़िक्र करते हैं।
हाँ,
मतलब इतना इंसल्टिंग, मैं कह रही हूं कि ये हर एक महिला का अपमान है।
हाँ दिलचस्प बात यह भाषा, उन्होंने चाणक्य का ज़िक्र, एक मिनट, चाणक्य का ज़िक्र किया उन्होंने, और यह पुष्टि भी नहीं है कि वो बात चाणक्य ने वाकई कही कि नहीं।
चाणक्य
ये लोग जिस तरह से जनता को मूर्ख बनाते हैं अपने दुष्प्रचार के ज़रिए।
नहीं, और मुझे लगता है नहीं, और एक नफरत फैलाने की, मैं कह रही हूं कि आप इतनी घिनौनी बात कहते हैं, आपके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती, जबकि हम जानते हैं कि बात बात पे चुटकियों में बाकी तमाम लोगों के ऊपर केसेस होते हैं। आपने इस देश में सोनिया गांधी के ऊपर हमला नहीं किया और वहां पे भूल जाते हैं कि अब आप विदेश मंत्री का क्या करेंगे, विदेश मंत्री के बच्चों को कि आप बोलेंगे कि वो देशभक्त नहीं है क्योंकि उनकी भी शादी एक विदेशी महिला से हुई है।
हम्म हम्म हम्म
तो ये जो सारा का सारा डिस्कशन और डिस्कोर्स मनुस्मृति के हिसाब से कर रहे हैं, जिसमें महिला, महिला का अपमान, उसकी कोख का अपमान, मुझे लगता है ये अक्षम्य अपराध है।
हम्म ठीक है, मैं मैं एक बात बता दूँ यहाँ पर कि राहुल गांधी ने अपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि चीनी सैनिक हमारे सैनिकों की पिटाई कर रहे हैं। अब उस एक शब्द को उठाकर जिस तरह से दुष्प्रचार किया गया, मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, जब प्रधानमंत्री Narendra Modi विपक्ष में थे तो उनका एक ट्वीट था जिसमें उन्होंने कहा था कि पाकिस्तानी सैनिक जब मर्जी आकर हमारे सैनिकों को मार देते हैं, they kill as they want, इस तरह से उनका बाकायदा बयान था। यह तो और भी ज्यादा आपत्तिजनक हुआ। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर इस सरकार को लगता है कि राहुल गांधी पिटाई शब्द पर जवाब दें, तो Congress भी कुछ सवाल उठा रही है। मसलन Congress ये सवाल उठा रही है कि जिस यूसी ब्राउजर को आपने 2017 में आपत्तिजनक बताया था चाइनीज कंपनी को, वो आपके चुनावी प्रचार के लिए जिम्मेदार थी 2019 में। डोंगफैंग नाम की कंपनी वो जम्मू कश्मीर जैसे संवेदनशील राज्य में अहम किरदार निभा रही थी, जो कि वो डोंगफेंग कंपनी जो दुनिया भर में प्रतिबंधित है, जो असली सवाल है उससे बचती है BJP.
इतना इतना निवेश कर रही थी।
देखिए, यही प्रश्न है ना कि इनके पास इतनी बड़ी मशीनरी है प्रोपेगेंडा की और झूठ को भी सच साबित कर देने की और लोगों के तक पहुँचा देने की, उसी के बल पर ये शब्दों से खेलते हैं और किसी दूसरे नेता, किसी दूसरे पक्ष द्वारा बोली गई बात को इस तरह प्रचारित कर देते हैं कि लोगों में वाकई बैठ जाता अरे इन्होंने ऐसा क्यों कहा।
हम्म।
अब जैसे राहुल गांधी के पिटाई शब्द पर लोगों से, आप आम लोगों से बात कीजिए, लोगों को सचमुच लगता है अरे हमारे सैनिकों की पिटाई की बात वो क्यों करने लगे, क्यों करने लगे, क्यों?
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि उनके दिलों में, उनके दिमागों में बैठा दिया गया है कि ये डेरोगेटरी है। जैसे नीच शब्द एक इस्तेमाल किया गया था बहुत पहले, आ, मैं समझता हूं कि उसको भी बैठा दिया गया हजात से, क्योंकि क्योंकि देखिए उसमें वजह क्या है मैं आपको बताऊं।
हम्म हम्म। उसे जाति से जोड़ दिया गया था प्रधानमंत्री मोदी के। हम्म।
इसके लिए थोड़ा सा धैर्य से आ, मुझे लगता है कि काम भी करना चाहिए नेताओं को जिनके पास आ, अपनी मशीनरी नहीं है प्रोपेगेंडा की, उनको ऐसे शब्दों से बचना चाहिए, खासकर उस भाषा के शब्द से जिस भाषा में उनको महारत हासिल नहीं है, जिनके बारे में उनको लगता है कि इसमें हम बहुत सटीक ढंग से अपनी बात नहीं कह सकते।
हम्म। हम्म।
कई बार क्वाइन कर खोजने में शब्दों को कठिनाई होती है।
हम्म।
पिटाई शब्द जहां तक मैं समझता हूं उसके जगह दूसरे शब्द इस्तेमाल किए जा सकते थे, नीच के बदले निम्न स्तरीय कहा जा सकता था, लेकिन इन
हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं, लेकिन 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 अभी साहब मुझे एक दिक्कत है कि सारा का सारा विमर्श और डिस्कोर्स हम और आप भी पिटाई पर कर रहे हैं।
नहीं, मगर उसमें दिक्कत क्या नहीं भाषा। हाँ। हम्म।
असली विमर्श इस पर होना चाहिए, जवाबदेही पूछनी चाहिए कि हुआ क्या, अरुणाचल में हुआ क्या, और अगर ऐसा हुआ है दोबारा दोहराया जा रहा है तो ये कौन लोग हैं जो चुपचाप बैठे हुए हैं, अरुणाचल में हो क्या रहा है, कितना चीन अंदर आया है, कितना आप गए हैं, इस पे जवाब मांगने के बजाय देखिए हमारे विदेश मंत्री बोलते हैं कि चीनी भारतीय सैनिकों का अपमान हो रहा है, सारा विमर्श, मैं कह रही हूं ये एक बहुत खतरनाक चीज है कि जहां भारत की सीमा का विवाद है वहां पर हमें जवाब ये चाहिए कि हो क्या रहा है, स्थिति स्पष्ट हो, और उसके बजाय सारा का सारा डिस्कशन यहां पर हो गया कि राहुल गांधी, जैसे मान लो राहुल गांधी अरुणाचल में मौजूद थे लड़ाई करने के लिए और सारा विमर्श उनके केंद्रित आ जाता है,
हाँ। हम्म। बिल्कुल। ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हालांकि बिल्कुल, हालांकि मैं बता दूं, अब हम दूसरे विषय का रुख करेंगे। हालांकि मैं आपको बता दूं, आ, मैंने आज ही एक आर्टिकल पढ़ा Amit Malviya के ऊपर, जो कि भाजपा के प्रचार तंत्र के मुखिया हैं। उन्होंने 16, कम से कम 16 ऐसे झूठ बोले, सरेआम झूठ। अब ये जो झूठ कहा जाता है, ये लोग अपने प्रचार तंत्र के जरिए करोड़ों लोगों तक पहुंचाते हैं। तो अगर राहुल गांधी कोई और शब्द भी इस्तेमाल करते तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि काट छाट के उनका कोई ऐसा बयान उठाया जाता है, जैसे वो आलू और सोने वाला उनका जो प्रचलित बयान है, जो कहते हैं कि मोदी जी का बयान है, हालांकि उसके भी कोई बहुत प्रमाण हमारे पास नहीं है।
जो मोदी का बयान है।
तो कहने का अर्थ यहां पर यह है कि इस तरह से वो लोग काम करते हैं। बहरहाल अब हम दूसरे मुद्दे का रुख करते हैं।
विपक्ष लगातार मांग करती रही संसद में कि सरकार जो है वो चीन पर रूल दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा कराए। सरकार नहीं मानी। इससे पहले भी आपको याद होगा कि कई अहम मुद्दों पर विपक्ष चर्चा की बात करती रहती है, ऐसा नहीं होता है। बिल्स जिस तरह से पारित किए जाते हैं हमारे सामने है, किसान बिल किस तरह से पारित किया गया, किस तरह से वापस लिया गया, यह हमारे सामने है। ये सरकार मुद्दों से क्यों भागती है? इस खबर का क्या है पंच? उर्मिलेश जी बताएँ।
देखिए, सरकार इतने प्रचंड बहुमत वाली सरकार यह है लोकसभा में और अब तो राज्यसभा में भी। तो आ, ये भागने की वजह यह है कि ये सरकार ऐसे विधेयकों पर जोर देती है जो जन विरोधी हैं, जो वाकई देश हित में नहीं है। ऐसे असंख्य हैं, आपने कुछ का नाम ले लिया और भी मैं नाम ले सकता हूं विधेयकों का। तो असल कारण बहस से भागने का यह है कि मौजूदा सरकार अपने लेवल पर, पार्टी के लेवल पर जो चाहती है उसी को देश पर थोप देना चाहती है। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को ये जो उसकी आदत है वो दरअसल कमजोर कर रही है, ऐसा मेरा मानना है।
भाषा, आप बताइए क्या है इस खबर का पंच?
मेरा स्पष्ट मानना है अभिसार कि एक तरह से नया नियम बना दिया है मोदी सरकार ने कि विपक्ष जो भी मांग करेगा उसकी सुनवाई नहीं करेंगे और इस तरह से विपक्ष के बुनियादी मुद्दों को पटल से ही गायब करना, सदन में चर्चा से गायब करना और अकूत बहुमत के जरिए जो मन आ रहा है, बहुत कम बहस के जरिए बहुत दूरगामी प्रभाव वाले विधेयकों को, कानूनों को पास करना एक नया नॉर्मल भारत सरकार ने बना दिया है, मोदी सरकार ने बना दिया है, जो इस सत्र में भी ऐसे ही दिखाई दिया। अभिसार, क्या है आपका पंच इस पर?
देखिए, मोदी सरकार जो है ना वो मास्टर है परसेप्शन के खेल में, राय बनाने के खेल में। अब वो नहीं चाहती कि इतिहास के पन्नों में यह बात दर्ज हो कि अहम मुद्दों पर विपक्ष ने अपनी क्या बात कही थी। मुद्दों को भटकाने में मैंने एक मिसाल दी ना, किसान बिल बगैर बहस के, बगैर समिति में बैठे उस, उसको पारित कर दिया गया और किस तरह से उसे वापस भी ले लिया गया। अगर इस पर बहस होती, इस पर लोग अपनी राय देते तो जाहिर सी बात है वो इतिहास के पन्नों में दर्ज होता, मगर भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं उससे भी बचना चाहती है। उर्मिलेश जी, मैं आपसे इस मुद्दे पर राय मांगना चाहूंगा। विपक्ष अगर दो सौ सड़सठ के अंतर्गत चीन पर बहस चाहती है तो यह सरकार को क्या कहने का अधिकार है कि नहीं, कोई इतना गंभीर मुद्दा नहीं है, रक्षा मंत्री ने अपना बयान दे दिया वही काफी है, जो कि उन्होंने दिया था उस टकराव पर जो भारतीय और चीनी सैनिकों में हुआ था, क्या वो काफी है?
देखिए, पार्लियामेंट में आज़ादी के बाद के लगातार कई वर्षों तक जो वैदेशिक मसले होते थे, फॉरेन अफेयर से जुड़े या इंडिया के दूसरे देशों से रिश्तों को लेकर, उन पर बहुत खुल करके और बहुत दिलचस्प बहस होती थी, बहुत थॉट प्रोवोकिंग, बहुत ही विचारोत्तेजक बहस होती थी। इंफॉर्मेशंस, एनालिसिस जिस तरह से गंभीर होती थी संसद के अंदर उन उन मसलों पर, वो आश्चर्यजनक है। मैंने ऐसी कई डिबेट्स देखी हैं, खासकर नेहरू जी के ज़माने में और इंदिरा गांधी के ज़माने में जो बहसें होती थी वो सारा डॉक्यूमेंटेड है पार्लियामेंट की हिस्ट्री में, उस देखा जा सकता है।
ठीक है ठीक है।
लेकिन बाद के दिनों में जैसे जैसे हमारे यहाँ पार्लियामेंट का आ, आ, जो स्वरूप है और पार्लियामेंट में बहसों का जो स्तर है जिस तरह से बदलता रहा, राजनीतिक नेताओं की भूमिका बदलती रही, उनके तौर तरीके बदलते रहे, उसके बाद ये क्रमशः सिलसिला कमज़ोर होता गया। और ये तो फॉरेन अफेयर्स का मामला है, ये तो मान लीजिए एक देश से दूसरे देश के जटिल रिश्तों का मसला है, बहुत सामान्य इश्यूज पर भी बहस से सरकार भागती रही है। और आपने देखा किसान आंदोलन का मसला, बिल्कुल ये जो चीन का मसला है जिसको लेकर ये सारा विवाद हुआ है, इस पर अगर मान लीजिए मंत्री का बयान आया, हमने पहले भी देखा है इंडो पाकिस्तान रिलेशंस पर, इंडो China रिलेशंस पे, यूपीए की सरकार हो चाहे Congress पार्टी की सरकार हो, आई मीन पहले की Congress सरकार यूपीए से पहले, वो लोग भी बयान दे करके इस पर बहस से मना कर देते थे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। मगर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, एक सवाल पूछना चाहता हूँ।
तो हाँ, एक से
सवाल ये कि क्या इससे पहले कोई ऐसी सरकार आई है जिसने सैनिकों के शौर्य, शहादत पर खुलकर राजनीति की है, अपने विपक्ष को खलनायक के तौर पर पेश किया है? ऐसे में आपको नहीं लगता अगर यह नियमावली का हिस्सा नहीं है तो कम से कम इस सरकार को और जवाबदेह होना पड़ेगा?
देखिए, इस सरकार ने, मौजूदा सरकार की जो विशेषता है, जो अन्य सरकारों से आप तुलना के बारे में कह रहे हैं तो अलगाती है कि भारतीय जनता पार्टी और इसका पूर्व जो अवतार था जनसंघ या आरएसएस, ये वैसे भी सैन्यवाद को राजनीति के साथ इनकारपोरेट करते हैं अपनी।
हम्म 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 हम्म
हिंदुत्व हो, सैन्यवाद हो या अंधधार्मिकता हो, सांप्रदायिकता हो, इन चीज़ों को ये इनकारपोरेट करके अपना एक रसायन बनाते हैं, एक ऐसा केमिकल बनाते हैं जिससे कि अपनी राजनीति करें।
ठीक है। हम्म ठीक है।
तो ये बहुत पुरानी बात है। लेकिन दूसरी जो सरकारें हैं उन्होंने इस तरह के सैन्यवाद को अपनी राजनीति का हिस्सा नहीं बनाया या नहीं बनाने की कोशिश की, जो डेमोक्रेसी में जरूरी है, बहुत जरूरी है।
हम्म
तो ये एक बहुत खतरनाक ट्रेंड इस सरकार का है कि सेना
ठीक है। हाँ
नहीं देखिए, मैं मैं
को,
हाँ भाषा हाँ।
मैं चीज एक बहुत अहम कहूँगी कि यहाँ पर जो सबसे बड़ा खतरा है वो मुझे ये दिखाई दे रहा है कि इससे पहले जब भिड़ंत हुई थी, हमें नहीं भूलना चाहिए कि पहली भिड़ंत नहीं है सीमा बॉर्डर पर चीन के साथ, तब हमारे माननीय प्रधानमंत्री ने सबके सामने एक झूठ कहा था, जो कि बाद में साबित हुआ कि झूठ है, कि कोई नहीं आया, कोई नहीं गया, कोई हता हत नहीं हुआ।
हम्म हाँ। हम्म हाँ।
ये बहुत बड़ी बात है कि आप इस देश के प्रधानमंत्री हैं, देश में विदेशी सेना कैसे आई, क्या आई, छोड़िए, आप ये सीधे कहते हैं कि ना कोई आया ना कोई गया, यानी आपने गलवान घाटी में जो कुछ हुआ उसको सिरे से सबसे पहले हटा दिया, यानी आपने एक तरह से झूठ रचा और उसके लिए आपने कभी माफी नहीं मांगी।
हाँ। हाँ। हम्म।
जब बाद में पता चला इतने लोग घायल हुए हैं, इसलिए मुझे लगता है कि विपक्ष का संसद के भीतर यह मांग करना कि बकायदा आप बहस कराइए और सच निकलवाइए कि हो क्या रहा है, क्योंकि ये पहली चीज नहीं है, कितना इंट्रूजन हुआ है, कितनी जमीन गई है।
हाँ।
और मैं कहूंगी राहुल गांधी लगातार लगातार, अभी की बात नहीं है, लगातार कह रहे हैं कि चीन अगर सीमा के अंदर आया है, इतनी जगह चली गई है, खुद आपके लेह लद्दाख के आपके सांसद, भाजपा के सांसद आपके कह रहे हैं।
नहीं, मगर मैं मैं भाषा हाँ। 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 हम्म। आप इस पे आप इस पे कोई प्रतिक्रिया दे रहे हैं?
हाँ मैं देखिए मेरा ये कहना है कि आ, अगर पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में माने राज्यसभा में या लोकसभा में कोई चर्चा नहीं हो रही है ये हम लगातार देख रहे हैं चर्चा करने से सरकार वाकई भागती है इसमें इसमें कोई दो राय नहीं है बहस नहीं है।
जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म
लेकिन सबसे दुखद यह है कि जो पार्लियामेंट्री कमिटीज हमारी हैं जिनको मिनी पार्लियामेंट कहा जाता है हमारे सिस्टम में उनमें भी चर्चा नहीं कराई जा रही है।
हम्म हम्म हम्म
और देखिए पार्लियामेंट्री कमेटी का सिस्टम क्या है कि वहां किसी भी पार्टी का जो सांसद है अपनी पार्टी के अनुशासन अपनी पार्टी के स्टैंड से इतर भी जाकर के बहस करता है।
ठीक है।
आपको मालूम है डिफेंस की जो पार्लियामेंट्री कमेटी है इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग की जो कमेटी है इसके अलावा जो विदेश मामलों की जो पार्लियामेंट्री कमेटी है इनकी जो मीटिंग्स हैं वो भी बहुत देर से हो रही हैं।
हम्म हम्म ठीक है।
कोई उसमें वाइब्रेंट डिस्कशन नहीं हो रहा है।
मगर मैं मैं एक कदम सुनिए, मैं एक कदम आगे जाके सवाल पूछना चाहता हूं।
लोगों को
ये ना भूलें, ये वो सरकार है, ये वो पॉलिटिकल पार्टी है और ये हमारे वो सम्मानित प्रधानमंत्री हैं जो खुलेआम मंच पर कहते हैं चुनाव आयोग के मशवरे के बावजूद कि क्या आपका पहला वोट पुलवामा पर मिल सकता है क्या, ये लव लेटर बंद कीजिए, चीन को लाल आंख दिखाना होगा। हमारे सामने ये नैरेटिव है, हमारे सामने ये संवाद है जो प्रधानमंत्री मोदी ने दिया और आज उनके मुंह से चीन शब्द नहीं निकलता।
जी।
आपत्ति मुझे इस बात पर है।
और सब और सबसे बड़ी बात यह है कि ये सारी politics करने के बाद आप चीन पर क्या हो रहा है, मैं कह रही हूं क्यों नहीं देश की जनता को संसद के जरिए, मेरा कहना है संसद, हम संसद चुनते हैं अभिसार, अभी तक यहाँ जो लोकतंत्र का स्ट्रक्चर है, संसद हमारे प्रति अकाउंटेबल है।
हम्म ठीक है। हम्म
संसद में क्यों नहीं पता चलना चाहिए कि इससे पहले क्या हुआ और आज क्या हो रहा है? क्योंकि आपने जो पूरी politics खेली है मोदी जी, वो सैनिकों के ऊपर खेली है।
हम्म
आपने बताया है कि आप किस तरह से दूसरे शौर्य की बात करते हैं, सर्जिकल स्ट्राइक की बात किसने की थी?
हम्म
हमने, आपने और विपक्ष ने नहीं की थी ना।
हम्म
आपने पूरा का पूरा 2019 का चुनाव एक इंटरनेशनल अफेयर, बॉर्डर अफेयर जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ उस पर खेला।
हम्म हम्म
तो फिर आप, आपके लिए आज वो चीज एक्सटर्नल अफेयर वाला मामला हो जाता है, जब चुनाव आता है तब वो मामला इंटरनल politics का हो जाता है।
हम्म यानी कि चित भी मेरी और पट भी मेरी। और अब हम रुख करना चाहेंगे तीसरे और अहम मुद्दे की तरफ। Shahrukh Khan की फिल्म Pathan आ रही है, उनके गाने बेशर्म रंग को लेकर लगातार उन पर हमला किया जा रहा है। उन्हें जान से मारने की तक धमकी दी अयोध्या के एक महंत जो खुद को जगत गुरु कहते हैं।
और दूसरी तरफ इंटरनेशनल मैगजीन एम्पायर की तरफ से एक सर्वे आता है, टॉप 50 एक्टर्स में शाहरुख का नाम, जिसमें Tom Hanks, Marlon Brando, Denzel Washington जैसे महान अभिनेता हैं। दीपिका पादुकोण, या ना भूलें, वर्ल्ड कप फुटबॉल के फाइनल्स में ट्रॉफी के साथ दिखाई देती हैं। एक तरफ आप उन पर इतना निम्न स्तरीय हमला कर रहे हैं, मगर दूसरी तरफ आप कहीं ना कहीं देख रहे हैं कि शाहरुख और दीपिका अंतर्राष्ट्रीय पटल पर उनकी क्या हैसियत है। क्या है इस खबर का पंच? भाषा आप बताएँ।
देखिए अभिसार, एक बात बहुत साफ हो गई है कि जो राष्ट्रीय गर्व के मुद्दे हैं, जो विषय हैं, उन्हें ये नफरती ब्रिगेड राष्ट्रीय शर्म में तब्दील करना चाहती है। और मुझे लगता है जिस तरह से हिंसा की बात खुलेआम कैमरों को सामने रखकर, टीवी चैनल्स को सामने रखकर एक अननोन सा संत करता है और वो आजाद रहता है, ये हमारे लिए अंतर्राष्ट्रीय मंच पर शर्म की बात है कि हम अपने स्टार्स को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते, महिलाओं को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। अभिसार, आपका क्या पंच है इस पर?
मेरा हमेशा से मानना रहा है कि चाहे क्रिकेट में भारत की उपलब्धि हो, चाहे फिल्मों में भारत की उपलब्धि हो, यह भारत की सॉफ्ट पावर है जो भारत की छवि को बाहर जाकर जो है प्रोजेक्ट करते हैं सही मायने में। क्रिकेट बोर्ड की क्या हालत हो गई है, वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का एक एक्सटेंशन बन गया है। वहीं बॉलीवुड पर पिछले पांच छह सालों में जो डर का माहौल कायम किया जा रहा है, हमला किया जा रहा है बड़े-बड़े सुपरस्टार्स पर, उसके जरिए आप हमारी सॉफ्ट पावर को बर्बाद कर रहे हैं और इससे देश का ही नुकसान है। उर्मिलेश जी, क्या है इस खबर का पंच?
देखिए, मेरा आ, समझना है कि आ, अपने देश की जो पोटेंशियल है, जो एक अकूत संभावनाएँ हमारे यहाँ हैं क्रिएटिविटी में, हमारे यहाँ आई मीन जो एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी रही है अभी तक, आ, जो अब बर्बाद की जा रही है, जिसको बिल्कुल डिरेल किया जा रहा है, तो हमारी जो इमेज है एक क्रिएटिव एक देश की, एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी वाले देश की, उसको अगर आप देखिए आठ नौ सालों में तो लगातार तबाह किया जा रहा है। पूरी दुनिया में भारत की एक कट्टरपंथी किस्म की, एक बहुत ही उज्जड किस्म के सोच और दिमाग वाले जो लोग हैं, खासकर जो सत्ता में पहुंच गए हैं, इस तरह की इमेज जा रही है। हमारे सिनेमा की इमेज, अभी देखिए एक फिल्म को बहुत सरकार ने तरजीह दी, उसको फिल्म फेवर फे, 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 फिल्म फेस्टिवल में एक इंटरनेशनल फिल्म मेकर ने बड़े उसको वल्गर कह दिया। तो ये अच्छे लोगों को, उनकी इमेज को चौपट करना और जो क्रिएटिव लोग नहीं हैं उनको ग्लोरीफाई करना, ये हैरतअंगेज है।
भाषा, मैं ये सोच रहा हूं कि अगर आज Sahir Ludhianvi साहब जिंदा होते और उन्होंने प्यासा का वो गाना लिखा होता कि जला दो जला दो जला दो ये दुनिया, उनको अर्बन नक्सल बताया जाता, उन पर यूएपीए लगा दिया जाता। अगर आज जाने भी दो यारों रिलीज होती, उसका आपको याद है क्लाइमैक्स किस तरह से होता है, वो रामायण महाभारत, जो अपने आप में इतना पावरफुल पंच था, सटायरिकल पंच था, मतलब अगर इनकी सोच उस वक्त होती तो हम तो न जाने किस रसातल में घुसे होते क्रिएटिवली।
जी जी जी। हम्म। और लगातार जी।
हमारे पास भाषा, हमारे पास ऐतिहासिक तौर पर भी ऐसी खूबसूरत फ़िल्में नहीं होती जो हमें दिखाई देता अगर इनका निज़ाम होता उस वक्त।
और, और देखिए सारे सारे
दिलीप कुमार राज कपूर राज कपूर न होते।
हाँ।
सारे लोग नहीं होते और आज हम देख रहे हैं कि लब पे आती है दुआ जो इकबाल का गाना है उस उसको गाने के मामले में एक एफआईआर दर्ज हो गई उस बंदे को हटा दिया गया।
एफआईआर दर्ज हो गया।
मेरा ये मानना है अभिसार कि इन्होंने पूरी तरह से जो नफरत फैलाई है वो इस तरह से हो गई है कि अब आप देखिए कि एक शख्स हिंसा की बात कर रहा है खुले आम कह रहा है। मैं कह रही हूँ ये बहुत बड़े खतरे की घंटी है कि वह सीधे सीधे बोलता है कि मैं जला अब आप प्रोवोक करते हैं वो क्यों?
हम्म।
उसका दोष कहाँ है? उसका दोष उस साधु में नहीं है।
हम्म।
उसका दोष वहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के गृह मंत्री खुले आम कहते हैं कि दीपिका पादुकोण टुकड़े टुकड़े गैंग की हैं।
टुकड़े गैंग है, आप भीड़ खड़ी कर रहे हैं।
तो ये जो नफरत है, आप ये जो भीड़ पैदा कर रहे हैं, जो खून की प्यासी भीड़ है, जिसको आप पॉलिटिकल लीडर के तौर पे लीड कर रहे हैं।
भाषा एक मिनट में आपको रोकना चाहूँगा, मैं आपको यह भी बतलाना चाहूँगा कि देखिए, न सिर्फ़ आप दीपिका पादुकोण के खिलाफ भीड़ खड़ी कर रहे हैं, मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश के स्पीकर ये बयान देते हैं कि शाहरुख अपनी बेटी के साथ बैठ के देखिए, ऐसे कौन किसी के परिवार को खींचता है?
जी हाँ।
कोई मर्यादा नहीं है आपके लिए क्या?
और और मुझे तो लगता है कि ये सारे लोग क्या देखते हैं और क्या दिखाते हैं, इस पर भी सवाल उठना चाहिए कि तुम क्यों देख रहे हो। मैं तो सांसद प्रज्ञा ठाकुर से भी कहना चाहती हूँ कि आप कौन हैं? हिंदुओं की ठेकेदार हैं आप, क्या मेरी ठेकेदार हैं आप, क्या अभिसार के ठेकेदार हैं कि आप हमें बताएँगी?
हम्म।
मतलब सोचिए ना कि किस तरह की तानाशाही है कि वहाँ से अपील करें कि कोई हिंदू मत देखो। तो ये जो एक पूरा रवैया कर दिया है कि इंटरटेनमेंट को इन्होंने पूरे सैफरन आतंक में दबाने की कोशिश की है।
ठीक है ठीक है। उर्मिलेश जी उर्मिलेश जी उर्मिलेश जी आ, एक ट्रिपल आर फ़िल्म है राजा मौली की, कहते हैं उसे ऑस्कर मिलेगा, गोल्डन ग्लोब मिल सकता है, वो महारत हासिल कर रहा है। मैं कहता हूँ कल को राजा मौली या उनके एक्टर्स जो हैं जब अंतर्राष्ट्रीय मंच पर जाएँगे, अंतर्राष्ट्रीय पत्रकारों का सामना करेंगे और जब उनसे सवाल पूछा जाएगा कि देखिए Shahrukh Khan तो एम्पायर टॉप ट्वेंटी में शामिल हैं, दीपिका पादुकोण ने हमने हमें मैदान में देखा world cup, football world cup की ट्रॉफी के साथ, और दूसरी तरफ़ एक पूरा खेमा है जो उन्हें बॉयकॉट करने की बात करता है, अश्लील हमले कर रहा है, तो कितनी एम्बैरेसिंग स्थिति है भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय तौर पर।
और वो खेमा जो सत्ता की भारत की जो सत्ता संरचना है उसका उसको रिप्रेजेंट करने वाला है।
फ्रिंज एलिमेंट भी नहीं है ये लोग, फ्रिंज एलिमेंट नहीं है।
फ्रिंज एलिमेंट नहीं है, मेन स्ट्रीम है। उसमें मंत्री हैं, स्पीकर हैं, जैसा आप लोग बता रहे हैं, और
हाँ।
सांसद हैं सांसद हैं।
सांसद हैं और तमाम बड़े नेता, बड़े मंत्री हैं। तो देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जो आपने फ्रिंज एलिमेंट अच्छा नाम लिया, पहले कहा जाता था कोई घटना होती थी कि भाई फ्रिंज एलिमेंट्स का काम है, अब तो फ्रिंज एलिमेंट ही मेन मेन स्ट्रीम हो गए भाई सत्ता
हम्म। हम्म।
मेन लीडर हो गए।
में सत्ता में। तो मुझे लगता है कि जो लोग पहले अफवाहबाज होते थे, जिनके बारे में कहा जाता था कि षड्यंत्रकारी किस्म के लोग हैं, अभी उन्हीं का जो संगठित चेहरा है वो सत्ता में बैठा हुआ है।
हम्म। हम्म।
ये इस देश की सबसे बड़ी विडंबना है।
हम्म।
इसलिए मेरा यही कहना है, और इसलिए कि हम अपने देश को मोहब्बत करते हैं, अपने लोगों से मोहब्बत करते हैं कि भैया आप सत्ता में हो, लेकिन ये समझो कि ये देश जो है बहुत विशाल है। 140 करोड़ लोगों का, एक अरब 40 करोड़ लोगों का ये देश है।
हम्म।
इसको बचाने के लिए ज़रूरी है कि जो एक संयत ढंग का, सहज ढंग का व्यवहार राजनीति में होना चाहिए, जो डेमोक्रेसी के पक्ष में हो, उसको सीखें आप,
हम्म।
एक एक चीज अभिसार,
बिल्कुल, और मैं मैं ये कहना चाहिए, एक मिनट।
सीखना चाहिए।
हाँ।
अभिसार एक चीज मैं बताना चाहूँगी कि जब आपने कहा ना दीपिका पादुकोण वहां थी, Shahrukh Khan वहां थे, मेरा मन हो रहा था कि काश आज भी कोई मीडिया इन तमाम लोगों के, क्योंकि देखिए टूल किट मिला था मीडिया को जब दीपिका वाले पे हंगामा हुआ था, सारे उन्हीं लोगों के पास चुन चुन के गए थे जहां से उनको वो स्टेटमेंट मिले।
हम्म। बिल्कुल मिला था। हाँ।
जब दीपिका वहां खड़ी थी तो काश कोई मीडिया दोबारा जाता प्रज्ञा ठाकुर के पास या इन तमाम नरोत्तम मिश्रा के पास और पूछता कि अब आपको कैसा महसूस हो रहा है, लेकिन वो मीडिया बेचारा कर नहीं पाया।
नरोत्तम मिश्रा के पास, हाँ। हाँ। मैं मैं एक बात कहना चाहता हूं, मेरा, हाँ, मैं ये बात कहना चाहता हूं कि एक बात ये भी समझनी पड़ेगी कि तुम देश की जनता को कितनी नफरत में दफन करोगे, ये भी सवाल है।
नहीं, बेचारा ही है इसीलिए नहीं कर पाया। दफन कर
और मैंने कहा कि भाई राजा मौली या उनके कास्ट से अगर अंतर्राष्ट्रीय पत्रकार पूछे, मैं कुछ और कहना चाहता हूं। ये जो S Jaishankar साहब हैं हमारे विदेश मंत्री, या प्रधानमंत्री Narendra Modi, खैर वो तो खैर सवाल लेते ही नहीं, वो एक अलग बात है, उनसे जब ये सवाल पूछा जाएगा उनके पास क्या जवाब होगा देने का फिर?
जी, मेरे ख्याल से वो कहेंगे कि आप पाकिस्तान से पूछिए, क्योंकि वो हर चीज में यही कहते हैं कि आप भारत से क्यों पूछ रहे हैं, और यहां पर वो घिर जाएंगे क्योंकि पाकिस्तान में कम से कम इस तरह का दृश्य अभी तक दिखाई नहीं देता।
हाँ। नहीं, या फिर वो कह देंगे फ्रिंज एलिमेंट है, क्योंकि नुपुर शर्मा को भी आपको याद है विदेश मंत्रालय ने फ्रिंज एलिमेंट बता दिया था।
नहीं, लेकिन यहां पे कहना बहुत, लेकिन लेकिन अभिसार यहाँ तो बहुत
बता दिया था, बताया था, यस,
हाँ,
मुश्किल है। यहाँ तो मध्य प्रदेश के वह गृह मंत्री हैं जो सीधे सीधे कह रहे हैं, यहाँ तो आपकी वह प्रिय सांसद हैं जो भोपाल से आती हैं जो कह रही हैं, यहाँ तो
जो आतंकवादी हमले में आरोपी हैं, ये है जो ज्ञान दे रहे हैं इस देश को।
बिल्कुल।
और बता रहे हैं कि हिंदुओं को क्या करना चाहिए, क्या देखना चाहिए और क्या कपड़ा पहनना चाहिए, यह भी बता रहे हैं।
तो वाकई बहुत ही शर्मनाक स्थिति है। फिल्मों पर निशाना साधना, फिल्मी सितारों पर निशाना साधना, वो शाहरुख जिसे देखकर आपको राहुल और राज की छवि ही याद आती है, उनकी पहचान को एक मुस्लिम एक्टर तक सीमित की जा रही है। यही इनकी साजिश है, मगर ये नहीं समझ रहे हैं, ये जो तुम नफरत पैदा कर रहे हो ना, तुम बर्बाद कर रहे हो हमारे बॉलीवुड को, बर्बाद कर रहे हो हमारी फिल्म इंडस्ट्री को। बॉलीवुड यानी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री लगभग नतमस्तक है, डर है उसमें।
कोलकाता को नहीं छू पा रहे हैं और साउथ को नहीं छू पा रहे हैं, जहाँ से अब भी ऐसी फ़िल्में आती हैं जो व्यवस्था पर सवाल खड़ी कर रही हैं। मगर मुझे खुशी है कि जो कोलकाता में फ़िल्म फेस्टिवल हुआ था, अमिताभ बच्चन जैसे शख्स ने अभिव्यक्ति की आज़ादी पर अपनी बात कही थी। मैं उम्मीद करता हूँ इसी तरह का शौर्य, इसी तरह का हौसला, इसी तरह का साहस अब तमाम एक्टर्स में आए, क्योंकि इतिहास फिर आपको डब्बू डरपोक एक्टर्स के तौर पर याद रखेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। इंडिया की बात में बस इतना ही। अभिसार, भाषा और उर्मिलेश को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।